हेलो बच्चों, नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं magnification का टॉपिक। तो magnification स्फेरिकल मिरर की क्या होती है कि अगर हम साइज़ ऑफ इमेज को साइज़ ऑफ ऑब्जेक्ट से डिवाइड करें तो हमारे पास आ जाती है magnification. तो it is denoted by M. Magnification of a spherical mirror is the ratio of size of image formed to the size of object. इसको हम एम से डिनोट करते हैं, denoted by M, small M से इसको डिनोट करेंगे हम। तो इसका फॉर्मूला क्या बनेगा, size of image, suppose size of image को हम एच टू हाइट से डिनोट, हाइट से ले लेते हैं एच, और इमेज के लिए एच टू लिख देंगे, तो अपॉन क्या आ जाएगा, साइज ऑफ ऑब्जेक्ट। सपोज उसकी हाइट हमने ली है एच वन, तो हमारा जो यहाँ पे फॉर्मूला बना है वो क्या है, H two upon H one. आप देखो इस डायग्राम को देख लेते हैं। हमने जब मिरर फॉर्मूला किया था तो डायग्राम में जो हमने ऑब्जेक्ट लिया था उसका नाम था ए बी, और जो इमेज ली थी उसका नाम था ए डैश बी डैश। तो इसकी हाइट है एच टू और इसकी हाइट है एच वन, तो इसी को यूज़ करते हैं हम। तो ये हो जाएगा हमारा A dash B dash upon A B. Clear है। तो अब कन्वेक्स के केस में magnification क्या होगी और कनकेव के केस में क्या होगी, इसकी बात। कनकेव के रियल इमेज के केस में देखो, इस डायग्राम में अगर देखें तो देखो इमेज जो है वो हमारी रियल इन्वर्टेड है, इसमें जो हाइट होगी इसकी वो नेगेटिव होगी माइनस एच टू, और ऑब्जेक्ट की हाइट क्या होगी इसमें प्लस एच वन। तो यहाँ पे जो ए डैश बी डैश है, इमेज की जो हाइट है वो क्या है माइनस एच टू, और जो इमेज वो ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट की हाइट क्या है प्लस की एच वन। तो जो magnification है वो क्या होगी minus H two upon H one, यानी ये जो ये हमारी क्या आई है नेगेटिव, नेगेटिव आई है हमारी magnification. अगर वर्चुअल इमेज के केस में बात करेंगे, वर्चुअल इमेज हमेशा क्या होती है इरेक्ट होती है। तो अगर इरेक्ट इमेज हमारी होगी तो उसकी जो हाइट है वो पॉजिटिव होगी, तो प्लस एच टू, और ए बी क्या होगी प्लस एच वन। तो इसमें जो magnification बनेगी वो हमारी बनेगी H two upon H one, यानी कि पॉजिटिव बनेगी, पॉजिटिव magnification. तो कनकेव मिरर के केस में अगर रियल इमेज है तो magnification नेगेटिव हो सकती है, और अगर वर्चुअल इमेज है तो magnification पॉजिटिव, यानी दोनों साइन इसमें पॉसिबल हो सकते हैं। अब अगर कन्वेक्स की बात करें तो कन्वेक्स के केस में देखते हैं, कन्वेक्स, अब देखो कन्वेक्स के केस में जो क्या इमेज है वो कैसी बनती है कन्वेक्स के केस में, उसमें बनेगी वर्चुअल इरेक्ट इमेज बनेगी। तो इसमें जो ए डैश बी डैश है वो प्लस एच टू हो जाएगी, हाइट ऑफ इमेज क्या होगी always plus H two positive, और ऑब्जेक्ट की कितनी होगी प्लस का एच वन। तो magnification क्या हो जाएगी H two upon H one, positive magnification. तो it means for convex magnification is always positive, और for concave magnification should be positive और नेगेटिव, दोनों केस पॉसिबल हो सकते हैं। क्लियर।
तो देखो अगर जो magnification है वो हमारी ग्रेटर देन वन आ जाए, तो अगर magnification ग्रेटर देन वन होगी तो H two upon H one भी क्या होगा, ग्रेटर देन वन, यानी कि जो एच टू है वो ग्रेटर देन एच वन होगा, यानी जो इमेज की हाइट है वो ऑब्जेक्ट की हाइट से ज़्यादा है। इट मीन्स जो हमारी इमेज बनेगी वो लार्ज इमेज बनेगी, image formed is enlarged, simple सी बात है। और if magnification is less than one तो क्या होगा, H two upon H one less than one, it means H two less than H one, यानी हाइट कम है, इमेज की हाइट कम है ऑब्जेक्ट की हाइट से, तो इमेज क्या होनी चाहिए, छोटी होगी। छोटी इमेज को हम क्या बोलते हैं, diminish. Image formed is small और डिमिनिश, स्मॉल भी लिख सकते हैं। और अगर क्या होगा, अगर एम वन के इक्वल आ जाए, एम वन के इक्वल आएगा तो क्या होगा, H two is equal to H one, दोनों की हाइट सेम होगी। और ऐसा कब पॉसिबल हो सकता है, in case of plane mirror. Plane mirror के केस में जो ऑब्जेक्ट की हाइट है और जो इमेज की हाइट है वो सेम होती है, इसलिए जो प्लेन मिरर के केस में magnification हमेशा वन रहती है। क्लियर? तो ये था छोटा सा magnification का टॉपिक, वेरी सिंपल टॉपिक, तो इसकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना।